Hey guys, welcome to my channel. I hope you guys are well. तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे close packing, ठीक है, close packing of spheres in 1D, 2D and 3D। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो close packing का फर्स्टली मीनिंग क्या होता है? close packing मतलब देखो नेम से क्लियर है कि हमें पार्टिकल्स को इस तरह से अरेंज करना है कि वो मैक्सिमम अवेलेबल स्पेस ऑक्यूपाई करें, leaving behind minimum vacant space, है ना, कि वो मैक्सिमम स्पेस ऑक्यूपाई करें। इस तरह से अरेंज करना है कि जो वेकेंट स्पेस है वो बहुत कम रहे पीछे। ओके, अगर देखो मैक्सिमम अवेलेबल स्पेस ऑक्यूपाई हो रही है तो उस केस में ऑब्वियस सी बात है डेंसिटी भी ज़्यादा होगी, है ना, डेंसिटी ज़्यादा होगी उस केस में। बस यही बात थी। तो मतलब पहले पता होना चाहिए ना एक्चुअली close packing होता क्या है। तो close packing means maximum available space वो ऑक्यूपाई होनी चाहिए। ओके जी, चलिए 1D का केस देखते हैं। तो हमें पता है कि 1D मीन्स हम सिर्फ और सिर्फ एक डायमेंशन कंसिडर करेंगे, ठीक है। जैसे हम ये देखते हैं, ये एक्स डायरेक्शन होगी, ये वाई हमने कंसिडर की, ये जेड। तो हम सिर्फ और सिर्फ एक डायमेंशन कंसीडर करेंगे, सिर्फ एक, है ना। जैसे एक्स कंसीडर किया तो ये एक्स डायमेंशन की ओर, तो 1D के केस में सिर्फ एक यही पॉसिबल अरेंजमेंट होता है, है ना, सिर्फ यही एक पॉसिबल अरेंजमेंट है जिसमें हम सफियर्स को अरेंज करते हैं। देखो सफियर्स हैं वो एक दूसरे को टच कर रहे हैं, this means they are trying to occupy maximum space, है ना, भी वो मैक्सिमम स्पेस ऑक्यूपाई करना चाह रहे हैं। तो बस यही बात है। 1D का केस बहुत सिंपल है कि सफियर्स हैं उनको सिर्फ एक रो में प्लेस कर दो, ठीक है, वो 1D का केस हो जाएगा। तो ये तो था 1D का केस। अब एक और बात आती है कि Cordination नंबर क्या होता है, ठीक है। Cordination नंबर, Cordination का नंबर होता है भी जो गिवन पार्टिकल है ना उसके कितने नियरेस्ट नेबर हैं, ठीक है, नियरेस्ट नेबर बोल सकते हैं या फिर उसको कितने पार्टिकल्स हैं वो टच कर रहे हैं। देखो अब ये वाला पार्टिकल कंसीडर किया, इसके कांटेक्ट में एक ये पार्टिकल है और एक ये पार्टिकल है, तो इसके कांटेक्ट में कितने पार्टिकल हैं, 2, कितने नियरेस्ट नेबर हैं, 2, तो इसका Cordination नंबर कितना हो गया, 2 हो गया इसका Cordination नंबर, ठीक है। 1D के केस में अगर हमें पूछ लें भी Cordination नंबर कितना होता है, तो 1D के केस में Cordination नंबर होता है 2। ओके, तो अब आते हैं 2D के केस में। तो 2D का जो केस है ना, वहाँ हम फर्दर 2 केसेस हैं वो स्टडी करेंगे।
तो देखो फर्स्ट केस ये वाला है। देखो कि हम 2D का केस कंसिडर कर रहे हैं, हम टू डायमेंशंस में जाएंगे, एक डायमेंशन ये, एक डायमेंशन ये, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, है ना। तो 2D वाला केस हो गया। तो अब इस अरेंजमेंट में क्या है कि हम देख सकते हैं ये हमारी फर्स्ट रो, जो सेकंड रो के सफियर्स हैं ना वो एग्जैक्टली अबव हैं फर्स्ट रो के सफियर्स के, बिल्कुल सेम अरेंजमेंट है दोनों का। अगर थर्ड देखें तो उसके जो सफियर्स हैं वो भी एग्जैक्टली लाई कर रहे हैं फर्स्ट रो के और सेकंड रो के जो सफियर्स हैं उनके ऊपर, ठीक है। एंड फोर्थ रो उसके भी, ये तो मैंने फोर रोज बनाई है, बट क्रिस्टल का क्या सिस्टम होता है वो तो बहुत बड़ा होता है, है ना। आगे भी नंबर ऑफ रोज प्रेजेंट हो गए, उनमें भी यही सेम अरेंजमेंट होगा इस केस के अंदर, है ना। तो अगर देखो सपोज मैंने ये फर्स्ट रो है ना, इसको मान लिया कि डिस्टिंग्विश करने के लिए ये सपोज ए टाइप की है, है ना, भाई ये सपोज ए टाइप की है तो सेकंड रो भी तो उसके एग्जैक्टली सेम है, है ना। सेकंड रो भी एग्जैक्टली सेम है, वो भी तो ए टाइप की होगी। थर्ड है वो भी एग्जैक्टली सेम है तो वो भी ए टाइप की होगी। तो ये हमारे पास कौन सी अरेंजमेंट हो गई, ए ए टाइप, ठीक है, ए ए टाइप वाली जो हमारे पास अरेंजमेंट हो गई है। क्योंकि देखो अब हम ऐसे अरेंज करते जा रहे हैं, एक स्क्वायर सा बन रहा है ना, क्योंकि स्क्वायर फॉर्म हो रहा है, दैट्स वाई हम इसे क्या बोलते हैं, स्क्वायर close packing. क्या बोलते हैं, स्क्वायर close packing. तो ये भी बात हो गई। अगर Cordination नंबर चेक करना हो तो मैंने आपको बताया Cordination नंबर क्या होता है, उसके नियरेस्ट नेबर्स या उसको कितने पार्टिकल्स टच कर रहे हैं। ये देखो इसको कितने पार्टिकल्स टच कर रहे हैं, एक दो तीन चार, तो इसका Cordination नंबर कितना हुआ, फोर, ठीक है, फोर इसका Cordination नंबर हो गया। एंड बात हम किसकी करते हैं कि कितनी स्पेस ऑक्यूपाई हो रही है, तो इस केस में 52.4% जो स्पेस है ना वो ऑक्यूपाई होती है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं आपको ध्यान में रखने हैं स्क्वायर close packing के लिए। अब ये देखो ये थोड़ा सा डिफरेंट है इससे, आप देख ही सकते हो है ना, डायग्राम से ही पता चल रहा है कि इसकी अरेंजमेंट कैसी है और इसकी कैसे है। तो अब देखो ये सपोज फर्स्ट लेयर है, क्या फर्स्ट लेयर सेकंड से मैच हो रही है? नहीं हो रही। क्या सेकंड लेयर है जो थर्ड से मैच हो रही है? नहीं हो रही, बट वो फर्स्ट से मैच हो रही है, है ना। तो देखो ये हमारी फर्स्ट है, है ना, इसके जो डिप्रेशंस हैं ये वाला वहाँ पे सेकंड रो का पार्टिकल आ रहा है, है ना, इस ये डिप्रेशन फिर सेकंड रो का पार्टिकल, ये डिप्रेशन, ये पार्टिकल। तो आप देख सकते हैं कि वो एग्जैक्टली उसके अबव लाई नहीं हो रहे, ठीक है, वो उसके डिप्रेशंस में जा रहे हैं, है ना, तो होगी सेकेंड रो डिफरेंट, है ना। तो हम देख सकते हैं कि जो बी, ये हमारी फर्स्ट लेयर को मैंने डिस्टिंग्विश करने के लिए बी टाइप दे दी, है ना, तो ये सेकेंड रो है वो उससे रिजेंबल नहीं कर रही, उससे मैच नहीं कर रही, है ना। तो इसीलिए मैंने फर्स्ट को बी टाइप माना, तो सेकंड को मैंने ए टाइप मान लिया, है ना, क्योंकि दोनों मैच नहीं हो रहे आपस में। अगर हम थर्ड रो पे जाएं, वो एग्जैक्टली मैच हो रही है फर्स्ट से, इसीलिए मैंने इसको बी टाइप मान लिया, है ना। फिर मूव किए, फिर हमने एक रो और बनाई, फोर्थ रो, है ना, वो मैच हो रही है सेकंड रो से, तो मैंने उसे ए दे दिया। तो ऐसे ही चलता रहेगा, बी ए बी ए, है ना। तो हम इस टाइप के जो अरेंजमेंट है ना, इसे हम क्या बोल सकते हैं कि A B A B type की हो गई, है ना, कि, अ, पहले ए वाली रो, फिर बी उससे डिफरेंट कर रही है, फिर जो थर्ड ए है ना वो फिर रिजेंबल हो रही है फर्स्ट के साथ। ये, ये वाला सिस्टम हो गया A B A B type का, ठीक है। I hope आपको समझ आया होगा, है ना, मैंने क्या आपको बात बताई। तो जो दिस टाइप ऑफ अरेंजमेंट है ना, हम इसे हेक्सागोनल close packing है ना वो भी बोल देते हैं। क्या? Hexagonal close packing. ओके जी, नेक्स्ट बात होती है Cordination नंबर की। देखो सपोज मैंने ये पार्टिकल कंसीडर किया, इससे कितने टच हो रहे हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 टच हो रहे हैं, तो Cordination नंबर कितना हो गया इसका, 6। इस केस में जो स्पेस है ना वो 60% के नियर अबाउट ऑक्यूपाई होती है। तो बात तो सारी स्पेस की है, जितनी ज़्यादा ऑक्यूपाई होगी उतनी ज़्यादा वो स्टेबल सिस्टम होगा। तो हम कह सकते हैं कि अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें कि which one is more efficient, then hexagonal close packing, this one is more efficient system as compare to square close packing. Okay, तो बस यही मैंने ना पॉइंट्स आपको नीचे दे रखे हैं, यही पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए, बस वही पॉइंट्स नोट डाउन किए हैं, एक बार आप देख लो। ओके, तो अब बात करते हैं 3D का केस। इसमें भी हम ना मतलब वही 2D से ही, अ, मतलब डराइव करके करेंगे और कुछ भी नहीं है। तो दो केसेस इसके हो जाएंगे, एक स्क्वायर close packing से, एक हेक्सागोनल से। तो फर्स्ट हम देखते हैं स्क्वायर क्लोज पैक्ड लेयर्स के साथ। अब देखो, ये हमने लास्ट में पढ़ा था स्क्वायर close packing, है ना। दो डायमेंशंस कंसीडर किए थे, ये एक्स हो गया, ये वाई। बट अब बात किसकी हो रही है, 3D सिस्टम की, 3 डायमेंशंस में जाना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, मैंने आपको एक बात बताई थी कि ये वाला कुछ होता है सिस्टम, है ना, ऐसा।
ये एक्स, ये वाई, ये जेड। अब एक्स वाई तो हो गया, जो जेड है ना वो कुछ ऐसा होगा इसके ऊपर, ठीक है। अब जो लेयर्स है ना वो हम इसके ऊपर प्लेस करेंगे या इसके नीचे प्लेस करेंगे, ऐसा होगा अब सिस्टम, है ना। कि देखो ये एक्स डायरेक्शन होगी, इस डायरेक्शन में भी मैंने स्फीयर्स प्लेस कर दिए, ये वाई डायरेक्शन होगी, इसमें भी मैंने स्फीयर्स प्लेस कर दिए। अब थर्ड आती है जेड डायरेक्शन, जेड मतलब ऊपर की ओर, है ना। तो बस अब मैं इसके ऊपर स्फीयर्स प्लेस करूँगी। जैसे मैं डॉट्स के साथ रिप्रेजेंट कर रही हूँ कि ये डॉट्स है ना वो एक लेयर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। ये डॉट्स एक लेयर रिप्रेजेंट कर रहे हैं जो कि अबव द प्लेन लाई कर रही है, है ना, जो जेड डायरेक्शन में है। तो ये लेयर कुछ इस तरह की होगी कि जो इसके रोज होंगे, है ना, रोज होंगी, ये कॉलम्स होंगी, है ना, वो एग्जैक्टली लाई करेंगी अबव द फर्स्ट लेयर। ये सपोज एक लेयर है, मैंने इसे ए मान लिया, ठीक है। जो सेकंड लेयर बी लेयर, जो ये डॉट्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना वो एग्जैक्टली सेम है, ठीक है, एग्जैक्टली सेम है, मतलब सफियर्स ऐसे ही आएंगे। जो सेकंड लेयर की फर्स्ट रो है ना वो इसके ऊपर आएगी, सेकंड रो इसके ऊपर, थर्ड रो इसके ऊपर, फोर्थ रो फोर्थ रो के ऊपर। तो ऐसा ही सिस्टम चलेगा, मतलब इसके ऊपर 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 आपने लेयर्स प्लेस करनी है। तो आई होप आपको ये 3D वाला केस समझ आया होगा कि एक्स और वाई तो हो गया, जो जेड है ना वो इसके ऊपर प्लेस करेंगे हम, ठीक है, नीचे हो सकता है। तो ये था 3D वाला केस, है ना। तो देखो अगर मैंने फर्स्ट लेयर को ए माना है तो सेकंड लेयर है ना वो भी मेरे पास ए ही होगी, क्योंकि उसके पार्टिकल्स हैं वो एग्जैक्टली, है ना, जैसे फर्स्ट लेयर क्या है ना वो बिल्कुल सेम होंगे सेकंड लेयर के, उसकी अरेंजमेंट भी बिल्कुल सिमिलर होगी, है ना। तो सेकंड लेयर भी ए होगी, है ना। अगर हम मैं थर्ड लेयर प्लेस करूँ उसके ऊपर तो वो थर्ड लेयर है वो भी रिजेंबल करेगी इन दोनों लेयर्स के साथ, तो वो भी ए होगी। तो हम इसे क्या बोल सकते हैं कि ये भी ए ए ए टाइप वाली अरेंजमेंट है, ठीक है, ए ए ए टाइप वाली अरेंजमेंट है। तो बस यही आपने ध्यान से समझा होगा इस चीज़ को कि 3D के केस में कैसा होता है कि अबव हम प्लेस करेंगे, ठीक है। टू डायमेंशंस तो दिख रहे हैं पेपर पे, थर्ड वाला नहीं दिखेगा आपको क्योंकि उसके ऊपर कैसे प्लेस करेंगे, है ना। तो ये चीज़ होती है। तो ये जो सिस्टम है ना हम इसे सिंपल क्यूबिक पैकिंग है ना वो भी बोलते हैं, ठीक है, सिंपल क्यूबिक पैकिंग। तो ये तो था फर्स्ट केस, है ना, स्क्वायर close packing से। अब नेक्स्ट केस आता है टू डायमेंशनल हेक्सागोनल से, है ना। हेक्सागोनल वाली भी पढ़ी थी, वो ज़्यादा एफिशिएंट थी हमारे पास, है ना। बस वही सिस्टम अब हमें कंसिडर करना है। देखो ये कुछ ऐसी चीज़ थी ना जो हमने स्टडी की थी कि जो फर्स्ट है वो थर्ड के साथ रिजेंबल करती है, सेकंड के साथ रिजेंबल नहीं करती, है ना। तो A B A B type की अरेंजमेंट थी, बस उसे देखते हैं। अब देखो हमने ये लेयर्स को अरेंज किया, उसके बीच ये स्पेस आ रही है, है ना, ये स्पेस, इन स्पेस को हम क्या बोलते हैं? वॉइड्स। क्या? वॉइड्स, वॉइड्स बोलते हैं। देखो मैंने एक बना के रखी हुई है ये वाली, क्योंकि इसकी शेप देखो बिल्कुल ट्रायंगल जैसी है, है ना। ये, ये इतना सा मैंने बना लिया, एक दो तीन स्फीयर ले लिए, क्योंकि इसकी शेप देखो ट्रायंगल जैसी है, है ना, ट्रायंगल जैसी, तो इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं? Triangular void. क्या बोलते हैं? Triangular void. अब ये बात तो समझ आ गई है ना कि इस केस में वॉइड्स होती हैं, बट जब हम सेकंड लेयर प्लेस करेंगे ना तब हम टू वॉइड स्टडी करेंगे दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखो ये हमारी थी फर्स्ट लेयर, है ना, ए वाली, जिस केस में मैंने ये तीन रो, तीन रोज है ना वो ड्रॉ कर दिए। अब नेक्स्ट देखो मैंने ये सेकंड लेयर प्लेस की फर्स्ट लेयर के ऊपर, ठीक है, ये मैंने सेकंड लेयर है ना वो प्लेस कर दी अबव द फर्स्ट लेयर। तो अब देखो मैंने ना ये चीज़ है ये यहाँ पे ड्रॉ की, ये one two three one two three ये फर्स्ट लेयर के स्फीयर है, और ये जो मैंने सेकंड लेयर का प्लेस किया वो। तो अब जो ये वॉइड है इसे हम क्या बोलेंगे? Tetrahedral void, क्योंकि शेप टेट्राहेड्रल नहीं है, अरेंजमेंट के बेस पे मैंने इसको नाम दे दिया टेट्राहेड्रल वॉइड, ठीक है। तो ये कौन सी होगी? Tetrahedral void. अब यहाँ भी देख सकते हैं वन टू थ्री, उसके ऊपर ये मैंने सेकंड लेयर का स्फीयर प्लेस किया तो टेट्राहेड्रल वॉइड क्रिएट हो गए, है ना। वन टू थ्री, उसके ऊपर मैंने ये स्फीयर प्लेस किया, ये टेट्राहेड्रल वॉइड क्रिएट हो गई, ठीक है जी। अब नेक्स्ट देखो, ये तो टेट्राहेड्रल थी। अब नेक्स्ट है ना, देखो ये वाला एक दो तीन, ये वाले ले लिए एक दो तीन, ठीक है। फिर उसके ऊपर मैंने ये वाले तीन है ना, ये ये एंड ये, ठीक है, ये तीनों प्लेस कर दिए, ये वाला ये वाला ये वाला, है ना। तो अब जो वॉइड क्रिएट हुई ना सेंटर में, उसे हम क्या बोलेंगे? Octahedral void, ठीक है, Octahedral voids. क्या बोलना है? ऑक्टाहेड्रल, क्योंकि उसकी अरेंजमेंट के लिए हमें सिक्स स्फीयर्स चाहिए, ठीक है। तो सिक्स हो गए पूरे, one two three one two three. तो ये क्या थी हमारे पास? Octahedral वॉइड क्रिएट हुई। तो अब आपको क्लियर हो गया ना, अगर चार स्फीयर्स हैं तो टेट्राहेड्रल वॉइड होगी, अगर हमारे पास छः स्फीयर्स आ रहे हैं ना तो हमारे पास कौन सी वॉइड आएगी? Octahedral void, है ना। तो ये सब बनाने का मेरा पर्पस आपको ये समझाना था कि टेट्राहेड्रल वॉइड कैसे क्रिएट होती है एंड ऑक्टाहेड्रल। पहले फर्स्ट लेयर प्लेस करेंगे, जब हम उसके ऊपर सेकेंड लेयर प्लेस करेंगे ना तब हमारे पास टू टाइप की वॉइड्स आएंगी, एक tetrahedral and second is octahedral. यहाँ पे इसे इलेबोरेट करके मैंने यहाँ पे दिखा दिया आपको, ये वाली है ऑक्टाहेड्रल। ओके, तो ये आपको समझ आ गया होगा कि टेट्राहेड्रल एंड Octahedral voids कौन कौन सी होती हैं, है ना। तो टेट्रा, फिर से बताती हूँ कि टेट्राहेड्रल जब चार सफियर्स हों तब बनती हैं, ऑक्टाहेड्रल जब हमारे पास सिक्स सफियर्स हों तब Octahedral वॉइड है ना वो जनरेट होती है। अब नेक्स्ट हम ना दो केसेस स्टडी करेंगे थर्ड लेयर की प्लेसमेंट के लिए, ठीक है। दो केसेस फर्दर स्टडी करेंगे। देखो फर्स्ट केस है कि हमने दो लेयर्स तो बना ली, पहले एक लेयर फिर उसके ऊपर सेकंड लेयर। अब जब हम थर्ड लेयर प्लेस करेंगे ना, वो हम टेट्राहेड्रल वॉइड के ऊपर भी कर सकते हैं, ऑक्टाहेड्रल के ऊपर भी। जब हम टेट्राहेड्रल के ऊपर थर्ड सफियर्स की लेयर प्लेस करेंगे तो वो एग्जैक्टली मैच करेगी फर्स्ट लेयर से, ठीक है, एग्जैक्टली मैच करेगी फर्स्ट लेयर से, है ना। अगर हमने फर्स्ट को ए माना है तो हमारी थर्ड भी कौन सी होगी, ए, तो ये भी कौन सी होगी, है ना। फर्स्ट को ए माना है तो जो हमारी थर्ड है वो भी ए होगी, है ना। तो फिर अगर हम फोर्थ लेयर प्लेस करेंगे वो रिजेंबल करेगी सेकंड लेयर से, है ना। भी सेकंड को हमने बी माना है तो वो भी हमारी बी होगी। तो ये भी क्या है कि A B A B type की अरेंजमेंट होगी, ठीक है, A B A B type की अरेंजमेंट। इसे हम हेक्सागोनल close packing भी बोलते हैं और एच सी पी भी। ऑक्टाहेड्रल का केस क्या है भी, जब हम थर्ड लेयर Octahedral voids के ऊपर प्लेस करेंगे, मतलब सफियर्स को Octahedral वॉइड के ऊपर प्लेस करेंगे ना, तो वो फर्स्ट लेयर से मैच नहीं होगी, ठीक है, नहीं होगी, वो डिफरेंट होगी फर्स्ट और सेकंड लेयर से। अगर हमने फर्स्ट को ए माना है, सेकंड को बी माना है, तो जो थर्ड वाली है ना उसे हम सी डिनोट करें, क्योंकि वो मैच नहीं करेगी फर्स्ट एंड सेकंड से, ठीक है। तो हमने उसे सी मान लिया। जब हम उसके ऊपर फोर्थ रो प्लेस करेंगे देन वो रिजेंबल करेगी ए के साथ, है ना। अगर नेक्स्ट लेयर प्लेस करेंगे वो बी के साथ, फिर नेक्स्ट प्लेस करेंगे वो सी के साथ, तो ये कौन सी अरेंजमेंट होगी, A B C A B C type arrangement, ठीक है, A B C A B C type arrangement हो गई। इसे हम क्या बोल देते हैं, क्यूबिक close packing भी बोल देते हैं, सी सी पी, और फेस सेंटर्ड भी बोल देते हैं, एफ सी सी, ठीक है। I hope ये आपको सब कुछ समझ आया होगा, है ना। तो नेक्स्ट एक बस लास्ट बात है कि Coordination नंबर क्या होता है एच सी पी और एफ सी सी के केस में। तो अब देखो, सपोज ये वाला स्फीयर मैंने कंसीडर किया, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छः तो इससे एग्जैक्टली टच हो रहे हैं, ठीक है, इन प्लेन। तो अब देखिए छः तो ये हो गए, सेवन्थ ये वाला, एट्थ ये वाला, नाइन्थ ये वाला, ये जो ऊपर प्रेजेंट है उसके वो भी तो उसे टच कर रहे हैं ना। तो तीन जो ऊपर प्रेजेंट है वो टच करेंगे, तीन जो उसके बिलो प्रेजेंट है वो भी तो उसे टच करेंगे, है ना। तो तीन ऊपर तीन नीचे, तो छः वो हो गए, छः ये, तो टोटल हमारे पास ट्वेल्व। तो Cordination नंबर कितना हो गया H C P and F C C के केस में ट्वेल्व। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। आई आई होप कि ये जो मैंने आज आपको पढ़ाया है ये आपको समझ आया होगा। ठीक है, प्लीज़ आप इसे ध्यान से समझना, थोड़ा मतलब थोड़ा सा डिफिकल्ट है क्योंकि 3D के केस में जाना पड़ता है, बट जब आप करोगे तो आपको समझ आ जाएगा। Thanks for watching.